हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? फ्रेंड्स, आज मैं आपको इन सूखी हुई पत्तियों को डिकम्पोज हम कैसे करें, ये सब मैं आज बताऊंगी। इन जो पत्तियां होती हैं, इनकी अपने प्रूनिंग करते हैं तो काफ़ी सारी जो पत्तियां इसमें से हमें टहनियाँ वगैरह जो निकलती है तो इन सब का हम क्या करें? फूल वगैरह भी गेंदे के हो जाते हैं काफ़ी सारे तो इनका हम क्या करें? तो इसका फ्रेंड्स मैं आपको एक बताऊंगी कि कैसे इसकी खाद हम तैयार करें। तो एक हम ज़मीन में गड्ढा खोद लें इस तरह से, इस तरह से थोड़ा सा इतना सा गड्ढा हम ज़मीन में खोद कर और फिर हम इस गड्ढे के अंदर हम इस जो अपनी ये अब इतना ही खोदेंगे हम थोड़ा सा, तो इसके अंदर अपना ये जो पत्तियां वगैरह हैं ये पूरी इसमें आ जाए तो इतना सा गड्ढा खोद के और हम इसके ऊपर ज़्यादा नीचे गड्ढा गहराई ज़्यादा ना खोदें इसकी। तो इस तरह से मैंने ये तैयार करके और इसमें मैंने ये सारी जो पत्तियां वगैरह हैं, कुछ सूखी हुई पत्तियां हैं और कुछ हरी पत्तियां भी हैं इसमें, तो ये सब मैंने इसमें अच्छी तरह से डाल के और थोड़ा सा हाथ से अपने दबा दें कि जैसे ये अच्छे से थोड़ी थोड़ी दब जाए, तो ज़्यादा जो है इसके अंदर जगह खाली न बचे। तो फिर ये अच्छे से और इसको मैं जो कचरा है ये इसको अच्छे से करके और इसको दबा दूंगी, अच्छे से दबा के, और फिर हम इसके ऊपर एक मिट्टी की लेयर और बिछा देंगे। तो अच्छे से कचरा इसके अंदर कोई जैसे प्लास्टिक वगैरह ना हो, तो पत्तियां ही हों, तो ये सब हम अच्छी तरह डाल के इसके ऊपर मिट्टी की लेयर अच्छी तरह से हम बिछा देंगे। तो ये जैसे ये हो कागज़, प्लास्टिक डिब्बे वगैरह हो, इनको अंदर ना डालें, इनको बाहर निकाल दें और इनको बाहर निकाल के फिर इसके ऊपर अच्छी तरह से मिट्टी डाल के और उस मिट्टी को हम अच्छे से पत्तियों को ढक दें, अच्छे से इसको ढक के और फिर इसे ही अच्छे से दबा दें। और ये जो खाद बनती है फ्रेंड्स, ये खाद अपने पौधों में देंगे तो अपने पौधे भी हरे भरे और अच्छे होंगे और उनमें जो है जो बैक्टीरिया होते हैं वो पैदा नहीं होंगे और अच्छे से उनमें फूल खिलेंगे। तो इस तरह से हम ये खाद बनाएंगे तो हमारा ये जो पत्तियां वगैरह हैं ये भी काम में आ जाएगी और हमें खाद भी मिल जाएगी। फिर इसके ऊपर हम और ये पत्तियों का जो है कचरा ये डालेंगे अच्छी तरह से। फिर इसको और इसके ऊपर है जो मिट्टी एक बार हमने डाल दी, फिर एक बार और इसको अच्छी तरह से बिछा देंगे इसके ऊपर। इसको भी हम थोड़ा सा दबा दबा के और अच्छे से सेट करके और फिर इसको हम यहाँ अच्छे से लगाएंगे। तो इस तरह से फ्रेंड्स ये जो कचरा भी हमारे काम आ जाता है, हमें खाद भी जैसे नहीं खरीदनी पड़ती और घर पे हम तैयार कर लेते हैं खाद वगैरह। और ये हम जब किचन गार्डन में जैसे अपने सब्ज़ी वगैरह होती है, उसमें भी हम ये सब खाद दे सकते हैं और फूलों वाले जो पौधे होते हैं, उनमें भी हम ये खाद दे सकते हैं। ये अच्छे से करके फिर एक लेयर इसकी मिट्टी की ओर बिछा दी हमने, अच्छे से इसके ऊपर कर देंगे। और जब ये खाद तैयार हो जाती है ना तो ये जो जगह होती है गड्ढे वाली, ये थोड़ी सी नीचे की तरफ़ जाती है तो हमें पता चल जाता है कि एक महीना तो लग ही जाता है। ये देखो मेरे जो बगिया में फूल हैं, इतने सुंदर सुंदर फूल और इतने सुंदर सुंदर पौधे हैं, ये इसी वजह से इसमें यही खाद इसमें इन पौधों में देती हूँ। तो देखो कितने सुंदर सुंदर फूल खिले हुए हैं। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और आप ये वाली खाद दें तो सुंदर सुंदर फूल खिलेंगे और अच्छी हरियाली फूलों की और इस इन पौधों की होगी। तो फ्रेंड्स, आप ये सब खाद बना के और अपने पौधों में दें और अपनी बगिया को फूलों से महकाएँ।